आप सभी बच्चों का indrasclasses में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम कुछ TERMS के बारे में पढ़ेंगे। TERMS हैं SOLVENT, SOLUTE, SOLUTION। SOLVENT क्या होता है? लिक्विड, जनरली वाटर और medium of dissolution which allows the solute to dissolve in it so as to form a solution is called a solvent. एक ऐसा तरल पदार्थ, जनरली वहां पर लिक्विड हम वाटर ले सकते हैं या एक ऐसा मीडियम जिसमें भी कुछ घोला जा सके, which allows the solute to dissolve in it. एक ऐसा मीडियम जो SOLUTE को अपने आप में घुलने दे और एक SOLUTION बना ले, इसे हम SOLVENT कहते हैं। हमने यहाँ पे वाटर लिया एज अ SOLVENT। SOLUTE क्या होता है? Substance which dissolves और disappear in the solvent to form a solution is called a solute. एक ऐसा सब्सटेंस जो डिसॉल्व हो जाता है या डिसअपियर हो जाता है SOLVENT में और SOLUTION बनाता है, उसे हम SOLUTE कहते हैं। यहाँ हम सोडियम क्लोराइड ले रहे हैं, इसकी जगह चीनी या नमक भी लिया जा सकता है जो कि SOLVENT यानी वाटर में डिसॉल्व हो जाता है पूरी तरह। तो चीनी, नमक और सोडियम क्लोराइड जो यहाँ हमने लिया है, ये सब क्या है? SOLUTE। SOLUTION, a homogeneous mixture of a solute in a solvent whose composition may be gradually changed by the changing the relative amount of component. एक ऐसा homogeneous mixture solute का SOLVENT में जिसमें भी हम कंपोजिशन चेंज कर सकते हैं रिलेटिव अमाउंट ऑफ कंपोनेंट्स को बदल कर। SOLVENT है प्लस SOLUTE, तो इनसे मिल करके SOLUTION बना। इसे हमने स्टिरर से स्टिर करा तो घुल गया इसके अंदर SOLUTE, SOLVENT में घुला, क्या बना? SOLUTION। और यहाँ हमने NaCl लिया था, सोडियम क्लोराइड लिया था, इसलिए यहाँ पर एक्वस SOLUTION ऑफ NaCl बना, वाटर में घुल करके NaCl, aqueous SOLUTION of NaCl बना। तो ये थे SOLVENT, SOLUTE और SOLUTION के बारे में। इसी तरह से पढ़ते रहने के लिए मेरे चैनल को subscribe जरूर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन समय से पहुंच सकें, और मेरे वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ share भी करें। Thank you.